अब हम पढ़ेंगे अध्याय इक्कीस में Pattern. अभी तक हमने पहेलियाँ देखी और कुछ पहेलियाँ बनाकर भी देखी। आकृतियों का अगला क्रम क्या होगा देखो और समझो। अब हम क्या करेंगे, Pattern कैसे बनाते हैं उसे हम सीखेंगे। यहाँ पे कुछ आकृतियाँ दी हुई है, उन्हें क्या करना है, हमें उनका अगला क्रम यहाँ पे बनाना है रिक्त स्थान पे। अगला क्रम दिया हुआ एक के बाद एक स्टेप दिया हुआ है, उसके बाद अगला स्टेप क्या होगा, उसका अगला स्टेप क्या होगा उसे हमें इन रिक्त स्थानों पे बनाना है। पहला Pattern दिया हुआ है, एक वर्ग है, एक वर्ग के साथ दूसरा वर्ग जुड़ा हुआ है दूसरे स्टेप में थी, तीसरे स्टेप में तीन वर्ग है जुड़े हुए। अब चौथे स्टेप में क्या होगा, चार वर्ग होंगे, एक दो तीन चार, ऐसे करके चार वर्ग एक साथ जुड़े रहेंगे। अगले स्टेप में ऐसी हमें दूसरे तीसरे चौथे इन सब को बनाना है, सब आकृतियों का अगला क्रम हमें बनाना है यहाँ पे रिक्त स्थानों में। तो दूसरा है, दो डिब्बे दिए हुए हैं, उसके बाद चार डिब्बे हैं, उसके बाद अगले स्टेप में छः स्टेप है, छः डिब्बे हैं, उसके बाद अगला स्टेप क्या होगा, आठ डिब्बों का। दो कम दो, दो तीन चार, दो तीन छः और दो चौक आठ, एक दो तीन ये आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ डिब्बों का। नेक्स्ट हम देखते हैं त्रिभुज दिया हुआ है, त्रिभुज के अंदर एक और त्रिभुज बनाने का ये फर्स्ट स्टेप है, उसके बाद ये सेकेंड स्टेप है, उसके बाद थर्ड स्टेप में क्या हो जाएगा, पूरा त्रिभुज यहाँ पे अंदर में छोटा त्रिभुज बनेगा। उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं एक आयताकार आकृति दी हुई है, उसके अंदर एक दो आड़ी लकीर है और एक सीधी पहले में, दूसरी सीधी, दूसरे दो सीधी है दूसरे में और तीन सीधी लकीर है तीसरे स्टेप में। चौथे स्टेप में क्या हो जाएंगी, चार सीधी लकीरें हो जाएंगी और आड़ी दो लकीरें तो सब में है, एक दो तीन चार, चार सीधी लकीरें हो गई। उसके बाद है फिफ्थ स्टेप में, फिफ्थ वाला में एक वृत्त दिया हुआ है, एक लकीर है, उसके बाद दू, दूसरे स्टेप में एक लकीर, फिर दूसरा लकीर है, फिर वृत्त के अंदर फिर तीसरा लकीर खींच के उसको अंत में एक छोटा वर्ग चार लकीर के साथ आएगा लास्ट में। उसके बाद है सिक्स में फ्लावर का, फूल का एक पत्ती, फिर दूसरे स्टेप में दूसरा पत्ती, तीसरे स्टेप में तीन पत्ती, चौथे स्टेप में ये फ्लावर पूरा कंप्लीट चार पत्ती के साथ हो जाएगा। उसके बाद है सेवन्थ में, सातवें वाले में एक वृत्त है, उसके अंदर छोटा वृत्त, एक छोटा वृत्त है, उसके बाद दूसरे स्टेप में दो छोटा वृत्त है, एक वृत्त के अंदर तीन वृत्त छोटा वृत्त है। उसके बाद चौथे में क्या हो जाएगा, एक वृत्त के अंदर चार छोटे वृत्त हो जाएंगे, एक दो तीन चार ऐसे करके। और ये तीर के निशान इस साइड है एक साइड, दाएं साइड है, फिर नीचे साइड है, फिर बाएं साइड है। अब ये तीर का निशान हो जाएगा ऊपर साइड। उसी प्रकार से आगे और दिया हुआ है एक त्रिभुज के अंदर, आठवां में एक त्रिभुज के अंदर वृत्त है, फिर वृत्त के अंदर त्रिभुज है, फिर त्रिभुज के अंदर वृत्त। नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, वृत्त के अंदर त्रिभुज हो जाएगा। उसके बाद नौवा में देखते हैं एक वर्ग दिया हुआ है, उसके ऊपर में एक बिंदु दिया हुआ है, फिर दाएं तरफ दिया हुआ है, फिर नीचे तरफ दिया हुआ है। अब नेक्स्ट स्टेप में बाएं तरफ बिंदु हो जाएगा। आगे Pattern, नेक्स्ट दूसरा Pattern दिया हुआ है, पहली आकृति जैसी आकृति। पहली आकृति यहाँ पे पहली एक पहली आकृति दी हुई है, उसकी जैसी आकृति जो तीन आकृति वो में ढूंढना है और सही आकृति पर निशान लगाना है। इसी की जैसे आकृति इन तीनों में कौन सी होगी उसे हमें ढूंढना है और इसी के जैसे सेम आकृति को हमें क्या करना है, सही का निशान लगाना है। तो पहली आकृति जैसी आकृति कौन सी है इन तीनों में, ये वाली है, है ना। उसके बाद दूसरा में पहली आकृति जैसी आकृति इन तीनों में कौन सी है, ये वाली सेकंड वाली है। उसके बाद थर्ड में पहली आकृति जैसी आकृति इन तीनों में कौन सी है, ये लास्ट वाली। उसके बाद फोर्थ में पहली आकृति जैसी आकृति इन तीनों में कौन सी है, लास्ट वाली। उसके बाद फिफ्थ में पहली आकृति जैसी आकृति इन तीनों में कौन सी है, ये फर्स्ट वाली आकृति ही क्या है, पहली आकृति जैसी है। उसके बाद है ये सेकेंड आकृति ही पहली आकृति जैसी है, बात बाकी में सब दो दो लाइन है। सिक्स में देखते हैं पहली आकृति जैसी आकृति तो इन तीनों में कौन सी है, ये वाली है, है ना। उसके बाद सेवन्थ में पहली आकृति जैसी आकृति इन तीनों में कौन सी है, ये वाली है। आगे Pattern three, Pattern three में देखते हैं आकृतियों को ध्यान से देखो और उनमें से जो अलग आकृति है उसके ऊपर तीन सही का निशान लगाओ। चलो लगाते हैं। पहली आकृति जो अलग आकृति है इन चारों में जो सबसे अलग है, तीन सेम रहेगा, तीन तीन जो आकृति सेम है और चारों में एक आकृति जो है अलग है, उसे हमें क्या करना है, सही का निशान लगाना है। तो इन चारों में अलग आकृति कौन सी दिख रही है, ये वाली। उसके बाद सेकंड में इन चारों में अलग आकृति कौन सी दिख रही है, ये वाली। वृत्त के अंदर सीधी लकीर है इसमें, बाकी में आड़ी लकीर है और इसमें तीन बिंदु है, बाकी में दो दो बिंदु है। थर्ड में देखते हैं पहली अलग आकृति कौन सी दिख रही है, ये वाली। वर्ग के अंदर उल्टा एन बना है, बाकी में तो सीधा एन बना है। आगे फोर्थ में देखते हैं, आयताकार के, आयत के अंदर एक वृत्त बना हुआ है सभी में और एक में अंडाकार बना हुआ है, तो ये क्या है, अलग आकृति हो गई। उसके बाद फिफ्थ में देखते हैं, एक आयत के अंदर दो लकीर खींची हुई है, तो दो लकीरों का डायरेक्शन तीन ठो में सेम है, इसमें और इसमें इसमें, और ये जो है अलग उल्टे साइड में लकीर खींचा हुआ है, तो ये वाली आकृति जो है वो अलग आकृति हो गई। यहाँ पे हो जाता है चैप्टर क्लोज। उसके बाद है आगे दिया हुआ है राष्ट्रगान, देश हमारा सबसे प्यारा में राष्ट्रगान आगे दिया हुआ है।